Hi friends, welcome to my channel easy kitchen class में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं पाव भाजी की रेसिपी। तो बिल्कुल होटल स्टाइल पाव भाजी बनाएंगे, लेकिन बहुत आसान तरीके से बनाएंगे। जाने की कोशिश करूंगी कि आप आसान तरीके से कैसे बनाएं। तो यहाँ पर मैंने एक बॉल जितने, मतलब एक कप जितने मटर लिए हैं। ये फ्रेश मटर है, अगर आपके पास फ्रोज़न है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर मैंने लिए हैं तीन से चार आलू, ये कच्चे हैं। और यहाँ पर मैंने कुछ फूल गोभी के भी टुकड़े ले लिए हैं। फ्रेंड्स, ये बिल्कुल एक कप जितने हैं। फूल गोभी का बहुत हाई सेंट आता है भाजी में, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा कम यूज़ किए हैं। तो आप इसमें गाजर भी डाल सकते हैं और बीट भी आप डाल सकते हैं कलर के लिए, लेकिन अभी मैंने यहाँ पर बीट और गाजर दोनों भी इस्तेमाल नहीं किया है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम आलूओं को छील लेंगे और काट लेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आलू मैंने छील और काट कर रेडी कर लिए हैं। आप देख सकते हैं थोड़े थोड़े से बड़े बड़े टुकड़ों में मैंने इसे कट किया है। आप छोटे बड़े टुकड़ों में कट कर सकते हैं, क्योंकि ये हमें पका लेने हैं, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आप बड़े छोटे टुकड़े करें। और इसी में मैं डाल दूँगी मटर के दाने और साथ ही में इसमें मैं डाल दूँगी फूल गोभी। तो फूल गोभी को आप पहले से ही चेक कर लीजिए कि इसमें कोई कीड़ा तो नहीं है। तो मैंने पहले से ही इसे चेक कर रखा है। अब हम इन तीनों को तीन पानी से धो लेंगे। दो से तीन पानी में हमें अच्छे से ये सब्जियां धो लेनी है। तो फ्रेंड्स, तीन से चार पानी में मैंने सब्जियों को धोकर बिल्कुल रेडी कर लिया है। अब हम इसे कुकर में लगाएंगे। तो कुकर ले लेते हैं। यहाँ पर मैंने कुकर ले लिया है और कुकर में हम इन सब्जियों को डाल लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, सभी सब्जियां मैंने एक ही साथ में कुकर में डाल ली है। और इसमें हम डालेंगे चार से पाँच कप पानी। तो आप याद रखिएगा कि आप थोड़ा सा पानी इसमें ऊपर रखिएगा, इससे होगा ये कि ये सब्जियां हमारी जलेंगी नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, सब्जियों के थोड़ा सा ऊपर मैंने पानी रखा है। अब इसमें डाल लेंगे नमक। तो यहाँ मैं छोटे दो चम्मच नमक डाल रही हूँ। आपका चम्मच अगर बड़ा है तो आप एक ही चम्मच डालिएगा। तो यहाँ पर मैंने नमक डाल लिया है। और फिर से एक बार इसे मिक्स करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, एक बार सब्जियों में नमक को अच्छे से मिक्स कर लें। अगर आप बीट डालना चाहते हैं तो इसी स्टेज पर आपको बीट भी डाल देना है। तो फ्रेंड्स, अब इसको लॉक कर देंगे और इसकी हम चार से पाँच सीटी ले लेंगे। चार से पाँच सीटी में हमारी सब्जियां बहुत अच्छे से पक जाएंगी। चार से पाँच सीटी हो चुकी है सब्जियों में। अब हम इसे खोल कर देखते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सब्जियां सभी हमारी अच्छे से पक चुकी है और अब हम इसे साइड में हटा लेंगे।
तो फ्रेंड्स ये देखिए सभी सब्जियों को हमने एक बॉल में निकाल लिया है और ये जो हमारा सब्जियों का बचा हुआ पानी है इसको हमें बिल्कुल भी फेंकना नहीं है, क्योंकि ये पानी हम सब्जी में यूज़ करेंगे जब भी हमें पानी की ज़रूरत पड़ेगी। तो फ्रेंड्स अभी हम सब्जियों को अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। तो यहाँ पर मेरे पास एक मैशर है, आप चाहें तो आप किसी मैशर नहीं हो आपके पास तो आप किसी लोटे से भी कर सकते हैं, और अगर ठंडा हो जाए तो आप हाथ से भी इसे कर सकते हैं, लेकिन अभी ये फ़िलहाल गर्म है और मैं इसे कर रही हूँ मैशर के साथ। तो हम सभी सब्जियों को अच्छे से मैश कर लेंगे। फ्रेंड्स एक मिनट के अंदर हमारी सभी सब्जियाँ मैश हो चुकी है। अब गैस पर कढ़ाई रख देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ गैस पर मैंने एक कढ़ाई रख ली है और कढ़ाई में हम डाल देंगे दो से तीन बड़े चम्मच तेल। अब कढ़ाई का तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें डाल देंगे एक चम्मच जितना राई। राई को थोड़ा सा अच्छे से फूलने देंगे। गैस की फ्लेम को कुछ देर के लिए हम फुल रखेंगे। फिर डाल देंगे एक चम्मच जितना ज़ीरा। अब डाल देंगे थोड़े से करी पत्ते। करी पत्ते बिल्कुल ऑप्शनल है फ्रेंड्स, थोड़े से करी पत्ते। और इसके बाद हम इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च बारीक कटी हुई। तो फ्रेंड्स अब हम डाल देंगे इसमें बारीक कटी हुई प्याज। शिमला मिर्च थोड़ी सी फ्राई हो चुकी है, अब इसमें डाल दी है प्याज। अब प्याज को थोड़ा अच्छे से हम चलाते हुए भुनेंगे। जब तक प्याज को अच्छे से सुनहरा कलर नहीं आ जाता तब तक हम भी इसे भून लेंगे। लेंगे एक चम्मच जितना अदरक लहसुन का पेस्ट। तो यहाँ पर मैं एक से डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। फिर से एक बार स्टर कर लेंगे। थोड़ा सा सुनहरा कलर आ गया है प्याज में, तो इसमें डाल लेंगे टमाटर। तो यहाँ मैं बारीक कटे हुए टमाटर डाल रही हूँ मैंने। तो यहाँ मैंने एक से दो बारीक कटे हुए टमाटर डाल लिए। मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स अब इसमें डाल लेंगे सूखे मसाले। जैसे यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच जितना धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच जितना लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और यहाँ पर मैं डाल रही हूँ दो चम्मच जितना pav bhaji मसाला। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने दो चम्मच जितना pav bhaji मसाला डाला है। अब कर लेंगे मिक्स। अब सभी मसालों को, प्याज को अच्छे से भुनेंगे जब तक कि इसमें कलर ना आ जाए।
तो फ्रेंड्स, मसाला अच्छे से भुन चुका है। तो अब हमें थोड़ा सा रेस्टोरेंट टाइप बनानी है पाव भाजी। रेस्टोरेंट्स कलर का इस्तेमाल करते हैं, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा फूड कलर डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, अब इसमें डाल देंगे जो हमने आलू और सब्जियों को मैश करके रखा था वो सब्जियाँ। तो यहाँ पर मैं वो सब्जियाँ इसमें डाल दूँगी। मिक्स कर लेंगे। तो सबसे पहले हमें सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्रेंड्स, इसी स्टेज पर आप एक बड़ा चम्मच जितना टेस्ट के हिसाब से नमक डाल लीजिए। तो फ्रेंड्स, नमक डाल दिया है। अब इसको हम इसमें पानी डालेंगे। जितना भी आप पतला गाढ़ा पसंद करें उस हिसाब से पानी डालें। और पानी हम वो वाला डालेंगे जिसमें हम हमने सब्जियों को पका लिया था। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने वही वाला पानी डाला है जिसमें हमने सब्जियों को पकाया था। अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। तो फ्रेंड्स, अब मैंने इसे थोड़ा सा अभी के लिए पतला रखा है, तो इसको हम दो से तीन मिनट ढककर पकाएंगे। तो गैस की फ्लेम को आप बिल्कुल लो रखिएगा और इसे दो से तीन मिनट के लिए ढककर रखिएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, तीन से चार मिनट हो गए हैं और हमारी भाजी भी अच्छे से पक चुकी है, गाढ़ी हो गई है। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आप जितनी भी गाढ़ी पतली रखना चाहते हैं आप रख सकते हैं। अब हम इन्हें सर्व कर देंगे। तो फ्रेंड्स, सर्व करने से पहले हम इसमें थोड़ा सा हरा धनिया मिला देंगे। हरा धनिया से इसकी टेस्ट और भी इंक्रीज़ हो जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने हरा धनिया के साथ इसे मिक्स कर लिया है। तो फ्रेंड्स, हम इसे सर्व कर देंगे थोड़े से हरा धनिया के साथ, थोड़े से बारीक कटे प्याज के साथ, थोड़ा सा प्याज डाल लेंगे और एक नींबू के साथ। सो फ्रेंड्स, रेसिपी कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को कर दीजिए लाइक और सब्सक्राइब। और हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा मक्खन, क्योंकि मक्खन से पाव भाजी की टेस्ट में बहुत सारा इजाफा हो जाता है। तो यहाँ पर मैंने रख दिया है थोड़ा सा मक्खन। सो thank you friends, ये वीडियो पूरा देखने के लिए thank you so much.